हे चैम्प्स, मेरा नाम है Lakshay Verma और आज हम एक autobiography पढ़ेंगे जिसका नाम है a testimony of our inexhaustible treasures 2000। इस autobiography को Pandita Ramabai जी ने लिखा है। बेसिकली ये autobiography Pandita Ramabai जी के ऊपर ही है। रामाबाई जी पैदा हुई 1858 को और उनकी डेथ हुई 1922 को। वो एक सोशल रिफॉर्मर और संस्कृत की स्कॉलर थी लेट नाइनटीन्थ और अर्ली ट्वेंटियथ सेंचुरी की। उन्होंने अपनी लाइफ डेडिकेट कर दी women, children, low caste people के लिए लड़ने में। रामाबाई जी ने सपोर्ट किया इंडियन वुमेन की एजुकेशन को और चाइल्ड विडोज के लिए स्कूल बनाया जिसको शारदा सदन कहते हैं। गवर्नमेंट ने Pandita Ramabai को नाम दिया वुमेन ऑफ द मिलेनियम। उन्होंने क्रिश्चियनिटी को एम्ब्रेस किया। तो चलिए अब हम बिना आपका टाइम वेस्ट करें इस autobiography को इजी लैंग्वेज में समझते हैं। A testimony of our inexhaustible treasures autobiography divided है काफ़ी सारे सब सेक्शन में। रामाबाई जी पैदा हुई थी एक ब्राह्मण फैमिली में। उनके फादर का नाम था अनंत शास्त्री डोंगरे और उनकी माता जी का नाम था लक्ष्मीबाई डोंगरे। रामाबाई के फादर एक रिफॉर्मर थे और उन्होंने अपनी वाइफ और डॉटर्स की एजुकेशन के लिए सोसाइटी से लड़ाई करी। उन्होंने तेरह साल पिलग्रिम्स को रास्ता दिखाया। पिलग्रिम्स होते हैं भक्त। रामाबाई को उनकी माता जी ने पढ़ाया जब तक रामाबाई पंद्रह साल की ना हो जाए तब तक। रामाबाई के पेरेंट्स एजुकेशन को सपोर्ट करते थे, लेकिन वो कास्ट बेस्ड प्रैक्टिसेस को फॉलो करते थे। रामाबाई के पेरेंट्स और उनकी बड़ी बहन की स्टारवेशन की वजह से डेथ हो गई। स्टारवेशन का मतलब है भूख की वजह से डेथ होना। उनकी स्टारवेशन की वजह से डेथ इसलिए हुई क्योंकि रामाबाई कोई जॉब नहीं कर सकती थी, वो सिर्फ सेक्रेड हिंदू टेक्स्ट पढ़ सकती थी। इसकी वजह से रामाबाई का विश्वास उठ गया हिंदू के रिलीजियस प्रैक्टिसेस से। रामाबाई ने अपने भाई के साथ काफ़ी जगह बदली और फिर कैलकाटा में रामाबाई ने पहली बार क्रिश्चियन गैदरिंग में पार्ट लिया। कैलकाटा में रामाबाई ने धर्मशास्त्र और बहुत सारे हिंदू टेक्स्ट पढ़े और पढ़कर रामाबाई को पता चला कि हिंदू रिलीजन मॉरल एडवाइस दे रहा है दूसरे रिलीजन को। एक कॉमन पॉइंट था कि वुमेन और शूद्रास को कभी फ्रीडम नहीं मिली। रामाबाई ने शादी कर ली बिपिन बिहारी मेधवी नाम के लड़के से। बिपिन एक बंगाली था और शूद्रा कास्ट को बिलोंग करता था।
विपिन की शादी के दो साल बाद उसकी डेथ हो गई। रामाबाई के भाई की भी फिर कुछ टाइम बाद डेथ हो गई। रामाबाई फिर पुणे शिफ्ट हो गई और वहाँ उन्होंने बंगाली और इंग्लिश सीख ली। 1883 में रामाबाई इंग्लैंड गई और वहाँ उन्होंने रिलीजियस और सेक्युलर सब्जेक्ट्स पढ़े। रामाबाई ने बाइबल पढ़ने का टास्क लिया। क्राइस्ट की टीचिंग्स कभी किसी को कास्ट, लेबर, सेक्स के बेस पर डिस्क्रिमिनेट नहीं करती। रामाबाई ने कई सालों तक लोगों को क्राइस्ट के प्यार के बारे में बताया। नाइनटीन सेंचुरी के एंड में रामाबाई ने मुक्ति मिशन की खोज की केडगांव गांव में। मुक्ति मिशन का एम था वुमेन और बच्चों को पावर देना, स्पेशली ऑर्फन्स और चाइल्ड विडोज। रामाबाई बताती है कि बॉम्बे के गवर्नर मुक्ति मिशन के सेंटर पर अचानक आए। इसको रामाबाई ने नाम दिया जीसस क्राइस्ट की सेकंड कमिंग। रामाबाई कंक्लूड करती है होप में कि उनके रीडर्स को रिस्पॉन्सिबिलिटी रियलाइज हो, जो कि है क्राइस्ट की टीचिंग्स को लोगों में फैलाना।